Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is the right to redressal. तो इस क्वेश्चन का मतलब है right to redressal क्या है, यानी कि redressal का अधिकार क्या होता है। तो यहाँ पे ये जो वर्ड है redressal, इसका मतलब होता है निवारण करना या सॉल्यूशन फाइंड करना किसी भी प्रॉब्लम का। तो किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड करने का अधिकार जो है वो कंज्यूमर को होता है। तो वही चीज हम यहाँ समझेंगे कि right to redressal क्या होता है। तो चलिए इन डिटेल में समझते हैं इसको आंसर से। तो यहाँ पे right to redressal में जो कस्टमर होता है स्टूडेंट्स, उसको ये राइट होता है, अधिकार होता है कि कस्टमर के साथ जो भी गलत बार्गेनिंग हुई है, बार्गेनिंग का मतलब होता है मोलभाव किया गया है या उस मोलभाव की वजह से एक्सप्लॉइट किया गया है, नुकसान पहुंचाया गया है कस्टमर को, तो उसके खिलाफ जो भी कंपनसेट किया जा सकता है यानी कि भरपाई की जा सकती है कस्टमर को, वो रिड्रेस होनी चाहिए, यानी कि उसका सॉल्यूशन देना चाहिए, यानी कि जितना भी नुकसान हुआ है कस्टमर का उसकी भरपाई दी जानी चाहिए कस्टमर को, और यही उसका सॉल्यूशन है। एंड इस चीज को हम इजीली समझ सकते हैं एक एग्जाम्पल के हेल्प से कि मान लीजिए एक इंसान है, उसको किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था जो कि मान लेते हैं केरला में है, और उस इंसान को एक्चुअली अपना टॉन्सिल्स रिमूव करवाना था। आपको पता होगा स्टूडेंट्स की गले में टॉन्सिल्स होते हैं। तो मान लेते हैं उस कस्टमर को, आई I mean mean उस इंसान को जो कि हॉस्पिटल के लिए वो एक कस्टमर है या पेशेंट है, मरीज है, तो उस इंसान को अगर टॉन्सिल्स निकलवाना था तो केरल में जो प्राइवेट हॉस्पिटल है वहां पे एडमिट हो गया, भर्ती हो गया। तो वहां पे एक ईएनटी सर्जन था। ईएनटी आपको पता होगा कि ईयर नोज थ्रोट, यानी कि कान नाक गला का जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर होता है उसको बोलते हैं ईएनटी सर्जन। सर्जन जो कि सर्जरी करता है, ऑपरेशन करता है। तो मान लेते हैं एक ईएनटी सर्जन था जिसको कि ऑपरेशन करना था वहां पे। तो ऑपरेशन करने के लिए एक एनेस्थेसिया दवाई दी जाती है जिससे कि वो पार्ट जो वो सुन्न हो जाता है या बेहोशी आ जाती है उस हिस्से में। तो मान लेते हैं कि जब भी एनेस्थेसिया यानी कि वो सुन्न करने वाली दवाई दी जा रही थी तो उस केस में बेहोश करने वाली जो इंजेक्शन दी गई थी वो सही तरीके से नहीं दी गई थी, इम्प्रॉपर यानी कि गलत तरीके से दी गई थी, और अनकॉन्शियस यानी कि बेहोशी की हालत में उसको गलत इंजेक्शन दी गई थी या गलत तरीके से दी गई थी। तो इससे रिजल्ट ये देखने को मिलता है कि जो वो इंसान था उसको कुछ सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं, यानी कि कुछ लक्षण दिखाई देने लगते हैं किस चीज के, कि जो उसका ब्रेन है, जो माइंड है वो एबनॉर्मल था, थोड़ा सा सही तरीके से काम नहीं कर रहा था, क्योंकि उसे गलत तरीके से एनेस्थेसिया का इंजेक्शन दिया गया था। एंड इसकी वजह से उसको पूरी लाइफ भर क्रिपल रहना होगा, यानी कि अपंग हो गया है, वो विकलांग हो गया है, क्योंकि उसका जो ब्रेन है वो सही तरीके से काम नहीं कर पा रहा है। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको जानकारी देना चाहूंगा कि ऐसा होता है कभी-कभी कि जब कोई पेशेंट ऑपरेशन कराने जाता है तो उसको एनेस्थेसिया का इंजेक्शन लगता है, यानी कि सुन्न करने की इंजेक्शन दी जाती है। तो उस केस में होता ये है कि अगर वो इंजेक्शन गलत लग जाती है तो जो ब्रेन है वो सही तरीके से काम नहीं कर पाता है, क्लॉटिंग्स हो जाती है वहां पे, जिसके वजह से पूरी लाइफ टाइम स्ट्रगल करना पड़ता है, सफर करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्योंकि गलती जो है वो प्राइवेट हॉस्पिटल वालों की थी, पेशेंट की कोई गलती नहीं थी, तो उस केस में जो कंज्यूमर redressal कमेटी होती है, ये क्या है स्टूडेंट्स, एक कमेटी है, एक संगठन है, एक टीम है जो कि कंज्यूमर को भरपाई करवा के देने का वादा करती है। तो ये जो कंज्यूमर redressal कमेटी है उन्हें यहाँ पे हॉस्पिटल जो है वो रिस्पॉन्सिबल लगता है इस गलती के वजह से, क्योंकि यहाँ पे जो मेडिकल नेग्लिजेंस हुआ है यानी कि उस हॉस्पिटल की या डॉक्टर की लापरवाही थी, नेग्लिजेंस यानी कि लापरवाही होता है। तो कुल मिलाकर स्टूडेंट्स यहाँ पे जो कंज्यूमर redressal कमेटी है वो हॉस्पिटल को रिस्पॉन्सिबल मानती है इसके लिए, क्योंकि यहाँ पे हॉस्पिटल डॉक्टर्स की जो है लापरवाही हुई है एंड इसके वजह से उनको जो भरपाई है वो हॉस्पिटल वालों को ही करनी होगी। एंड इसी के लिए हॉस्पिटल को वो डायरेक्ट करते हैं, निर्देश देते हैं, ऑर्डर करते हैं कि आपको जो है वो कस्टमर को या फिर पेशेंट को भरपाई करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि अगर कोई भी डैमेज यानी कि नुकसान होता है प्रोड्यूसर्स की वजह से या फिर हॉस्पिटल की वजह से या जो भी गुड्स एंड सर्विसेज अगर कस्टमर यूज कर रहा है, कंज्यूमर यूज कर रहा है, और अगर कस्टमर या कंज्यूमर को डैमेज होता है, नुकसान होता है, तो उस डैमेज की यानी कि उस नुकसान की जितनी भी अमाउंट है, कीमत है, एंड इस डैमेज या नुकसान के लिए जो लायबल होगा, लायबल मतलब रिस्पॉन्सिबल होगा या उत्तरदायी होगा, वो प्रोड्यूसर या फिर सेलर को ही माना जाएगा या इस केस में हॉस्पिटल को माना जाएगा। तो इसलिए भरपाई जो है वो हॉस्पिटल को ही करनी होगी। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? I hope students आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।